अगत है आप सभी का हमारे इस चैनल पे और आज हम लेके आ गए है फ्रेशर्स के लिए न्यू जॉब अपॉर्चुनिटी तो पहली जो अपॉर्चुनिटी है यह एक इंटर्शिप अपॉर्चुनिटी है फॉर सी सी प्लस प्लस और पाइथन एक्सपिरियंस वालों के है तो आपको डेफिनेटली एक इन तीनों में से एक जो है वो लेंग्वेज बहुत अच्छे से आनी चाहिए रेस्पंसिबिलिटी जो होना चाहिए आज के टाइम पर अगर मैं आईटी की बात करूँ तो हर जगह पर यूज हो रहा है तो आप अच्छे से प्रॉम्ट कैस को मिलने वाली है वह हर्मन की और से मिलने वाली है और सैमसंग के कंपहनी है तो यहां पर आपको बहुत अच्छे मिलने वाली और सीख Nope J op इंजिनियर ट्रेनी की यहां पर बात करें तो लोकेशन आपकी नाइडा होने वाली है और गेट के लिए अगर जीटी के लिए यहां पर हाइरिंग हो रही है तो डेफिनितली आपकी जो रोल्स और रेस्पंसिबिलिटी है वो आलाइन होने वाले है आपके IT related तो as a IT person आपको क्या करना पर सकता है जो different different requests आती है client के थुरू उसको आपको यहां पर implement करना पर सकता है और जो भी आपने implement किया है उसका documentation आपको यहां पर बनाना पड़ेगा जिदनी भी deliveries होती है different different type की strategies होती है जो की different different companies follow करती है वो आपको यहां पर करना पड़ेगा और आप IT के बारे में कुछ भी जानते है तो मैं आपको यही suggest करूँगा कि आप इसको जरूर भरियेगा और IT से related जो जो work होता है जैसे जैसे वो questions आप से पूचेंगे तो आपको पता पड़ेगा कि हाँ ये चीज़ आपको पता है मगर हाँ अभी तक आपने इसका interview नहीं दिया था तो आप इसका exposure नहीं ले पाये थे चलते हैं तीसरी job opportunity ये भी एक internship opportunity है और बात करें यहाँ पर जो आपकी location होने वाली है वो होने वाली है बैंगलोग और salary जो है competitive है मतलब कि आपको जो यहाँ पर salary होगी थ्री से अबाव ही होने वाली है as a intent में यह आपको कम दे सकते हैं मगर आप जैसे ही वहाँ पर as a trainee लगेंगे तो वो आपको 3 से अबाव ही देंगे अब बात कर लेता है key responsibilities तो accounts are related आपका पूरा यहाँ पर काम होने वाला है और बात कर लेता है skills skills क्योंकि आज बहुत matter करता है अगर आप IT के अंदा exist करना चाहते है तो skills आपकी जो है बहुत strong होनी चाहिए strong analytic and numerical ability तो जो लोग भी accounts के अंदर है या जो भी domain को search कर रहे है या expose करना चाहते है तो मैं उनको एक suggestion दूँगा कि power BI जो है power BI का आप यूज करिए क्योंकि उससे हम जो analytics होता है वो बहुत quick way में कर सकते है और different different type के filters यूज करते हैं वह आपे तो power BI जो है एक बहुत अची चीज है और उसके साथ यह MS word Excel, power point, यह सब तो मतलब अगर basic कहीं पर भी आप जाएंगे तो इसकी ज़रूरत आपको यहां पर पढ़ने ही वाले है और तीनों के में description में आपको link के दे दूँगा ताकि आप एक बार go through कीजिएगा और अगर आपको लगता है कि आप इसके लिए eligible है तो ज़रूर इसको fill कीजिएगा